और इस baingan ka bharta को आप सत्तू के पराठा या सत्तू वाली लिट्टी, चावल, रोटी किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं। तो baingan ka bharta बनाने के लिए हम इस तरह से एक baingan लेंगे। इस तरह से गोल baingan लेना है, इसे हमारे यहाँ भंटा कहा जाता है। और ये टमाटर लिए हैं, एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का लिए हैं, तीन हरी मिर्च लिए हैं, कुछ लहसुन की कलियाँ हैं और ये दो प्याज है। तो सबसे पहले हम baingan में इस तरह से एक कट लगाएंगे और देखेंगे कि हमारा baingan ठीक है, ख़राब नहीं होना चाहिए। ये देखिए baingan हमारा बिल्कुल एकदम अच्छा baingan है और इसमें बीज भी नहीं है। baingan एकदम मुलायम और ताज़ा baingan है। तो इस तरह से हमने दो टुकड़े में baingan को कर लिया है, लेकिन नीचे से ज्वाइंट ही रखे हैं। और अब इसमें हम इस तरह से एक छेद करेंगे, इस तरह से। और ये जो हरी मिर्च है हम इसके अंदर डाल देंगे। हम यहाँ तीन हरी मिर्च लिए हैं, आप तीखा अपने पसंद से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। और इस साइड में जो हम कट लगाए हैं इसमें हम ये जो लहसुन की कलियां हैं इसको डालेंगे। इससे जो baingan ka bharta है ये बहुत स्वादिष्ट बनता है और baingan ka bharta सेहत के लिए बहुत ही लाभदायक है। जिन लोगों को घुटनों में दर्द होता है वो इस तरह से अंगारों पे पकाया हुआ baingan ka bharta खाने से उनके घुटनों के दर्द में काफ़ी आराम मिलता है। तो इस तरह से हम इधर मिर्च और इधर लहसुन को डाल दिए हैं। इसे आग पर पकाने से पहले थोड़ा सा हाथ में सरसों तेल लगा के इस तरह से इसे लगा लेंगे। इससे baingan अच्छी तरह से पक भी जाता है और baingan जलता भी नहीं है। तो इस तरह से हम टमाटर में भी लगा लेंगे, क्योंकि टमाटर को भी हमें आग पे ही पकाना है। चलिए अब चलते हैं गैस की ओर। गैस पे इस तरह का एक जाली रखेंगे और इस पे हम baingan और टमाटर को रख दिए हैं। गैस ऑन कर देंगे और इसे चारों तरफ अलट पलट कर पका लेंगे। उलटते पुलटते baingan और टमाटर को चारों तरफ से पका लिए हैं। तो गैस का फ्लेम हम बंद करते हैं और इसे हम थोड़ा देर ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। baingan और टमाटर ठंडा हो गया है। यहाँ हम एक कटोरी में पानी रख लिए हैं। इस तरह से हाथों पे थोड़ा-थोड़ा पानी लगाकर हम baingan का छिलका को निकाल लेंगे।
इस तरह से सारा छिलका इसका हटा लेना है। बहुत आसानी से निकल जाता है। baingan में तेल लगा देने से यही फ़ायदा होता है कि baingan अच्छी तरह से पक भी जाता है और छिलका भी बहुत आसानी से निकल जाता है। तो baingan ka bharta जब भी बनाएं, पकाने से पहले baingan पे तेल ज़रूर लगा लें। तो baingan का सारा छिलका हम हटा लिए हैं, अच्छी तरह से छिलका हट गया है। अब इसे हम एक बॉल में रख लेते हैं जिसमें हम bharta बनाएंगे। और इसी तरह से हम टमाटर का भी छिलका हटा लेंगे। baingan टमाटर का छिलका हटाने के बाद इसमें से जो ये मिर्चा डाले थे इसे निकाल लेते हैं और इधर से ये जो लहसुन डाले हैं इसे भी निकाल लेते हैं। और baingan को अच्छी तरह से देखते हुए, ऐसे तो baingan पकाने से पहले हम baingan को अच्छी तरह से देख लिए थे, baingan हमारा बिल्कुल ही साफ़ था। तो बस इस तरह से हमें इस तरह से इसका ऊपर का भाग हटा लेना है और इसे हाथों से अच्छी तरह से मसल लेना है। इस तरह से आप मिर्चा को तोड़ लीजिएगा और लहसुन को भी इस तरह से दबाकर आप इसे एकदम मैश लीजिएगा। आसानी से सब हो जाता है और स्वाद इतना अच्छा लगता है कि मत पूछिए। खासकर सर्दियों के मौसम में बहुत अच्छा baingan बाज़ार में मिलता है इस तरह का एकदम गोल गोल भंटा वाला baingan, bharta वाला baingan, और स्वाद और सेहत दोनों देगा ये आग पे पकाया हुआ baingan ka chokha. baingan और टमाटर को अच्छी तरह से हम मैश लिए हैं। अब इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, एक चम्मच सरसों का तेल। सरसों के तेल डालने से baingan ka bharta का स्वाद बहुत अच्छा आता है। और अब इसमें हम डालेंगे ये बारीक कटा हुआ अदरक, कटी हुई बारीक प्याज और ये धनिया पत्ता। और अब इन सबको हम अच्छी तरह से एक चम्मच से मिला लेते हैं। और ये हमारा स्वादिष्ट हेल्दी baingan और टमाटर का bharta बनके तैयार है।
आप भी इस तरीके से बनाइए, खाइए, इंजॉय कीजिए। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।